नमस्कार, public Asia न्यूज में आपका स्वागत है। कल जहां अयोध्या में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भूमि पूजन कर रहे थे, तो वहां Saharanpur में लोग जश्न मना रहे थे। आइए दिखाते हैं आपको इसकी खास रिपोर्ट हमारे ब्यूरो चीफ वीरेंद्र चौधरी और विशेष संवाददाता हेमंत अरोड़ा की।
और आज public Asia की टीम कवरेज के लिए है उन धार्मिक स्थानों पर जिन धार्मिक स्थानों से भक्तजनों ने दुआएं दी और भगवान से प्रार्थना की कि उत्तर प्रदेश के अंदर RamMandir का निर्माण हो। और आज हमारे यशस्वी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा आज उसका शिलान्यास किया गया। और अभी हम नागल में स्थित महाड़ी पर हैं। महाड़ी गोगा मंदिर एक सिद्धपीठ, और यहाँ पर जो भक्तजन हैं उत्साहित हैं और अभी कुछ ही समय पश्चात ये दिए जलाएंगे। जैसा कि एक खुशी का माहौल है RamMandir के शिलान्यास होने के साथ साथ हो रही है, दिए सजाए जा रहे हैं और देसी घी की भी तैयारी है कि इन दियों में डालकर शाम होते ही दिए जलाने की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो भक्तजन हैं वो बड़े उत्साहित हैं। जो हमारा RamMandir है आज उसका शिलान्यास हुआ है। आइए बात करेंगे हम लोग यहाँ पर जो हमारे महंत हैं भगत जी विशंबर दास जी, कैसा आप अनुभव कर रहे हैं RamMandir का शिलान्यास आज पड़ा है उत्तर प्रदेश में?
बहुत बेहतरीन, बहुत अच्छी बात है जी। बहुत दिनों से इंतजार में थी उनकी, तो आज जो शिलान्यास हुआ बहुत बढ़िया बात हुई जी।
जी।
हाँ बस।
और हमारे बीच और भी भक्त हैं, मैं जानना चाहूँगा रविंद्र जी से कि किस प्रकार की अनुभूति आप महसूस कर रहे हैं यहाँ पर?
पाँच सौ साल की इच्छाएं पूरी हो गई,
जी
दस बीस पीढ़ियों की इच्छाएं पूरी हो गई।
जी
प्रभु राम के शिलान्यास से बहुत अच्छा हुआ, बहुत खुशी हो रही है।
जी। तो आप देख पा रहे हैं किस प्रकार कितनी पीढ़ियों ने इंतजार किया है श्री RamMandir, प्रभु राम के मंदिर का बनने का, और आज शिलान्यास किया किया गया हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। और आप देख रहे हैं कि इस खुशी के अवसर पर यहाँ पर प्रसाद तैयार किया गया है हलवे का, और प्रसाद का वितरण हो रहा है। हमें इन लोगों को बहुत ही खुशी है कि आज श्री प्रभु राम के मंदिर का शिलान्यास हुआ है। और आप देख सकते हैं कि इस प्रकार कितने खुश और खुशी के माहौल में इन लोगों ने प्रसाद का वितरण किया है। हम लोग हैं नागल में गोगा महाड़ी के मंदिर पर।
और आप देख सकते हैं कि ये कितने उत्साहित हैं भगवान राम के मंदिर का जो आज शिलान्यास किया गया है। और हम लोग अभी पहुंचे हैं नागल क्षेत्र के सबसे पुराने शिव मंदिर में। एक सौ पच्चीस साल पुराना ये शिव मंदिर है और अभी हम हैं भगवान राम के दरबार में, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर जो भक्तजन हैं वो लोग बैठे हैं। एक बहुत ही खुशी का माहौल है यहाँ पर, क्योंकि एक नए राम राज्य का निर्माण आज हुआ है जो, और ये वो ऊर्जा है जो बनाए से बन रही है और थामे से थम नहीं रही। हमारे बीच में हैं हमारे आचार्य पंडित जी शिव कुमार जी। शिव कुमार जी, कैसा अनुभव कर रहे हैं आप आज?
आज का जो अनुभव है वो इन शब्दों से बयान नहीं किया जा सकता। अपनी वाणी उसको कहने में समर्थ नहीं है, क्योंकि जो संघर्ष पिछले पाँच सौ वर्ष से इस भारत भूमि पर अयोध्या के RamMandir निर्माण के लिए चल रहा था, आज निसंदेह भारतीय संस्कृति के लिए और भारतीय सनातन धर्मी हिंदुओं के लिए आज गौरव का दिवस है कि आज हमारे श्री RamMandir निर्माण का प्रारंभ दिवस जो आज प्रारंभ हुआ है।
जी जी। मंदिर के दिखाते रहो बस। मंदिर के पदाधिकारी जिनके संरक्षण में देखरेख में पूरा मंदिर चलता है, आगे हैं हमारे नागल क्षेत्र के व्यापार मंडल के अध्यक्ष कपिल डावर जी, हमारे आर एस एस कार्यकर्ता एवं पदाधिकारी हरिओम शर्मा जी, हमारे बीच में हैं मंदिर कमेटी से आशु माहेश्वरी जी और व्यापार मंडल महामंत्री मनमोहन सिंह चावला और हमारे नागल क्षेत्र के सामाजिक कार्यकर्ता व भारतीय जनता पार्टी के बहुत ही कर्मठ नेता राजवीर चौधरी जी। राजवीर चौधरी जी, मैं जानना चाहूँगा कि कैसा अनुभव हो रहा है कि आज इस इतिहास के आप साक्षी बने हैं।
आज का दिन ये स्वर्णिम अक्षरों में लिखने वाला दिन है और इसमें हमारे बुजुर्गों ने पूरे जी जान से RamMandir की कल्पना की थी, ये संकल्प लिया था। सन नब्बे में हमने भी बहुत अथक प्रयास किए, बहुत ही मेहनत की, गांव दर गांव अलग जगाई और एक आंखों में आंसू लिए मैं बोल रहा हूं। और ऐसा प्रतीत होता है कि भगवान राम जी ने वो सौगंध हमारी आज पूरी कर दी, बच्चे बच्चे की बुजुर्गों की सौगंध पूरी कर दी। इन्हीं शब्दों के साथ मेरे पास कुछ शब्द नहीं है कहने के लिए। इस प्रभु को जय श्री राम।
चाहूँगा कि क्या आपको लगता है कि अब भारत में राम राज्य की स्थापना हुई है?
अवश्य हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आज से उनतीस वर्ष पूर्व जो शपथ ली थी उन्होंने पूरा किया। हमारे यशस्वी यशस्वी मुख्यमंत्री।
हमारे मंदिर समिति के अतेश चौधरी जी, अतेश जी, क्या भगवान राम का आशीर्वाद रहेगा, कैसे उनके आदर्शों को अपने जीवन में आप उतारेंगे?
बहुत अच्छी तरह हम उनके आदर्शों पर चलेंगे और जैसे हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने शुभारंभ किया था और अपने सुवचनों से कहा था, उन्होंने पूरा किया अपने कार्यकाल में। और हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी भूमि पूजन करके बहुत ही बड़ा काम किया है। और मैं इनके लिए कहूँगा कि उनके लिए जितना भी वो था वो उन्होंने अपना कार्य।
यहाँ पर एक खुशी का माहौल है, ऊर्जा का माहौल है। यहाँ पर एक ऊर्जा का माहौल है और किस प्रकार भगवान राम के जयकारे लगाए जा रहे हैं और ये पूरे भारत में ये ऊर्जा का माहौल बना हुआ है। और अभी हम पहुंचे हैं नागल के मेन रामलीला भवन पर। लगभग बहुत ही बरसों पुराना रामलीला भवन और यहाँ जितने भी कार्यकर्ता और पदाधिकारी हैं, यहाँ पर आज इस ध्वजारोहण कर और मिष्ठान वितरण का कार्य कराया जा रहा है। एक बहुत ही खुशी की लहर है कि आज प्रभु राम का जो मंदिर है उसका शिलान्यास हुआ है। और हमारे बीच में पदाधिकारी हैं रामलीला भवन के रजनीश नौसरान जी। मैं जानना चाहूँगा कि आज किस प्रकार की अनुभूति वो महसूस कर रहे हैं।
ये बहुत ही एक सुखद अनुभूति है। पाँच सौ वर्षों के लंबे संघर्ष एवं अदालतों की विभिन्न प्रकार की कार्रवाई के उपरांत जो आज यह दिन देखने को मिला है, पता नहीं कितनी सारी जनरेशन संततियाँ गुजर गई इस दिन की अपेक्षा में, एवं आज चारों ओर हर्षोल्लास का माहौल है। बहुत ही सुखद अनुभूति इस वर, इस समय हम महसूस कर रहे हैं।
और आप देख पा रहे हैं कि हम लोग उस ऐतिहासिक पल के गवाह बन रहे हैं जहां भारतवर्ष का हर एक गांव, कस्बा और शहर इस भव्य प्रभु RamMandir के शिलान्यास का गवाह है। आज ऐसे लग रहा है जैसे दिवाली मनाई जा रही हो। आप देख सकते हैं वो दृश्य एक सूत्र में पिरोया जा रहा है सभी भारतवासियों को, और भगवान श्री राम सब पर अपने आशीर्वाद की वर्षा करेंगे।
और आज आपने देखी कि Public Asia की जो कवरेज हुई है, अयोध्या में स्थित रामलला का, प्रभु राम का जो मंदिर है उसका शिलान्यास रखा गया माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। और इस अयोध्या के इस मंदिर को बनाने के लिए एक हज़ार तीर्थ स्थलों की मिट्टी उपयोग में लाई गई है तथा सौ नदियों का तीर्थ स्थल का जो जल है वो उपयोग में लाया गया है इस शिलान्यास को, इस RamMandir की नींव को रखने के लिए। और यहाँ पर दो सौ इक्यावन मीटर ऊंची भगवान श्री राम की प्रतिमा बनेगी, जो सबसे ऊंची प्रतिमा होगी। सभी भारतवासियों के लिए बहुत ही गर्व की बात, और चाहेंगे कि धीरे धीरे ये पूरे भारत देश में राम राज्य स्थापित हो सके। Public Asia से ब्यूरो चीफ वीरेंद्र चौधरी, हेमंत अरोड़ा, अपने सहयोगी अशोक रोहिला के साथ। जय श्री राम।
आपको हमारी खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और हाँ, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही हमारे ट्विटर, लिंक्डइन और फेसबुक अकाउंट को फॉलो और शेयर करें।